खेसारी जी एक नई ऑफिस की ओपनिंग हुई है, सबसे पहले उसके बारे में कुछ बताइए।
ये नया नहीं है, ये मेरा ही ऑफिस है और ये जितने भी यहाँ के लड़के हैं सब मेरे भाई हैं और इसकी वजह से मैं शूटिंग छोड़ के यहाँ पे आया, क्योंकि ये अपनापन है इनके मन में, मेरे प्रति एक श्रद्धा है और ये मेरी इज्जत करते हैं, तो इनके लिए मुझे कुछ भी करना पड़ता है तो कोशिश करता हूँ कि जो मुझे मोहब्बत करता है उसके लिए मैं थोड़ा बहुत जो भी करना हो मेरे तरफ से हो सके मैं करने की कोशिश करता हूँ।
किस फिल्म की शूट छोड़कर आए हैं आप?
भाग खेसारी भाग छोड़ के नहीं आए हैं, भाग के आए हैं।
भाग कर आए हैं। जी।
एक्चुअली बारिश की वजह से शूटिंग ड्रॉप हो गया, तो भगवान को मंजूर नहीं था, भगवान को यहाँ भेजना था मुझे और टाइम से भेजना था, इसीलिए जब जब जा रहा था विनेटिव से तब तक बारिश हो रहा था, इसलिए आ गया, पूजा में शामिल हो गया।
जी, कुछ बताएंगे भाग खेसारी भाग के बारे में?
हाँ, भाग खेसारी भाग एक दौड़ पे जैसे भाग मिल्खा भाग था उसी टाइप की एक सिनेमा है, लेकिन भाग मिल्खा भाग से कहीं से मिलता जुलता नहीं है वो सिनेमा। एक सिनेमा ऐसा है कि एक पनौती आदमी और अपने देश के लिए लड़ता है और देश के लिए भागता है और वो पूरी दुनिया पे विजय पाता है। पूरी दुनिया जिसको पनौती समझती है वो आदमी अपने जीवन में ऐसा कुछ कर जाता है कि यहाँ तक कि उसके बाप तक उसको पनौती समझते हैं कि इसके वजह से मेरी वाइफ मर गई, मेरा नौकरी चला गया। लेकिन उसके बाद वही बाप को जब सम्मान मिलती है तो बोलता है कि जब हम ही अपने बच्चों को पनौती समझ लेंगे तो ये पूरी दुनिया क्यों नहीं समझेगी। और ये कहानी कहीं ना कहीं एक रियल कहानी है। एक अंजलि नाम का बनारस में घटना हुआ था और उन्होंने ऊंचाई पे चढ़ी थी, वो एक पैर ना होने के बावजूद भी, तो वहीं से ये कहानी ली गई है और रियल बेस पे कहानी आई है।
आपकी लाइफ में पनौती कौन है?
मेरे लाइफ में अभी तक कोई पनौती नहीं हुई है, क्योंकि हम खुद ही मेहनत करें तो हमारे जीवन में कोई बाधा नहीं होती है। इसीलिए हम किसी दूसरे को नहीं कह सकते कि हाँ ये मेरे लाइफ में ये पनौती है, वो पनौती है। हमारे जीवन आज पब्लिक के बदौलत है, पब्लिक हमारे लिए भगवान है और हमारे आसपास रहने वाले कहीं ना कहीं अगर मेरे बारे में बुरा भी सोचता है तो पल भर के लिए तो सोचता है ना वो, तो पनौती उसको कैसे कहेंगे, उसको दुश्मन कैसे मानेंगे हम। कहीं ना कहीं उसकी भी एक सोच है और वो सोचता है बुरा, इसीलिए हम आगे बढ़ते हैं और वो कहीं ना कहीं हमें ऊर्जा देता है। तो कोई पनौती इस धरती पे नहीं होता है, बस एक हमारी सोच हो जाती है कि इसकी वजह से मेरी प्रॉब्लम हुई, लेकिन नहीं, उसकी गलती के कारण हम खुद ही होते हैं। और मैंने वो सिनेमा में दिखाया भी है अपने भाग खेसारी भाग में कि जब तक हम लापरवाह रहे तब तक हम कुछ नहीं कर पाए, और जब अपने जीवन को लेकर सीरियस हुए तो हम अपने देश के लिए बहुत कुछ कर गए। और यही सिनेमा है कि जब तक हम अपने आप को नहीं समझेंगे तब तक दुनिया पे विजय नहीं पाएंगे, चाहे किसी भी क्षेत्र में हो, या खेल का दौर हो, या क्रिकेट का हो, या आपके जीवन के लक्ष्य का हो, या नौकरी का हो, किसी भी चीज़ में जब तक आप खुद को नहीं समझेंगे, खुद पे विजय पाना होगा।
तब आप दुनिया पे विजय पा सकते हैं। जब आपको लगे कि नहीं मैं ये कर सकता हूँ, और कोई भी काम आदमी कोई भी काम कर सकता है, बशर्ते उसके अंदर वो हौसला और वो लगन होनी चाहिए।